हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टू डॉक्टरेवी क्लासे दो फिजिक्स के यूटूब चैनल पर यहां इस क्लास में हम पढ़ेंगे प्लसवन फिजिक्स के लिए छोटे से छोटे कुसे दो टॉपिक एकॉरिसी एंड परसीजन और एकॉरिसी एंड परसीजन के बीच का डिफ बीचान है तो चलिए जल्दी से स्थार्ट करते हैं उगया है इस करते हैं उन्हों पर लाएट साथल तो श्कत्म ऐंकॉरड वासए गोया फिर घर्टार यह पर नियों रेंच प्रॉरिसी एड कितने आप साही हुँ उलब Snake कि लंती आ सनके norm स्टिखिके नयौंट्स द॥िक सब्सक्राइब और आप लैबोर्टरी में एक्सपरिमेंट करते हो ठीक है कितना क्लोज उस वैल्यू के आप पहुंच सकते हो that closest value to the true value standard value जो आपको पता है कितना चाहिए उस result के ठीक है उस true value के कितने close तक आप जा सकते हो that value that measure value is your accurate value clear तो समझे इसको ठीक है तो हम क्या बहुत सकते है how how close how close a measured value how close a measured value to to the true value ठीक है बेटा to the true value आप कितना close ना सकते हो measurements calculated value observed value ठीक है जो को experiment करते हो readings लेते हो na that readings are your measured values observed values calculated values ठीक है to that readings are your measured values तो उसको measured value सबसे ज्यादा measure value जो close है आपके true result के 9.8 meter per second square के that value is your accurate value clear उसको क्या बोलेंगे इसको मैं अभी आपको example लेकर के समझाता हूं मान लीजिए let's let you guess the length of this mark आप कितने students देख रहे हो ठीक है अब सब guess करो अपने mind में इसकी value कितनी है ठीक है scale layout कोई भी scale layout ठीक है तो किसना किसी कमी की वजए से error हमारे पास आए जाएगी error हमारा next topic है अभी accuracy की समझने है अभी तो मान लीजिस की true value है let's suppose let's suppose true value of length of the marker length of the marker कितनी है exposed 14 point say 13.8 cm so this is the say अपनी इसकी true value है actual true value है ठीक है इसकी कितनी है 13.8 cm okay अब चलिए इसका length calculate करना शुरू करते हैं आप guess कीजिए calculation करना शुरू करते हैं someone says its length is 13.7 cm someone says its length is 13.9 cm someone says its length is 14 cm and someone says its length is 14.2 cm and someone says its length is 13.6 cm and someone says its length is 13.5 cm no issue 13.9 cm so कितने बच्चे देख रहे हैं अब सबने इसकी length इतनी है someone says its length is 12 cm someone says 10 cm someone says 15 cm कितना भी लिखते जौन होगी शुरू करो ठीक है तो हमें हमने एग्जार्ट लिया measured value की ठीक है जिसके पास जो scale है उसने market की length measure करनी शुरू कर दी और length अलग अलग अई देखिए ठीक है length same लिया सब्सक्राइब चाहिए तो चलिए से सबसे ज्यादा accurate value कौन सी कहेंगे how close a measure value to the true value true value ठीकनी है 13.8 cm ठीक है और जो value इन सब ग्रीडिंग में से या आपने रीडिंग लिए अभी एक्सपरिमेंट या रीडिंग लिए इन सब ग्रीडिंग में से सबसे close value 13.8 k है that is your accurate value ठीक है तो इन सब में से accurate value कौन सी है 13.7 सब से close है 13.9 भी भोड़ सकते हो ठीक है these two values are your accurate values ठीक है 13.7 भी हो सकती है 13.9 भी हो सकती है ठीक है पेटा यह आपकी accurate values है this is called accuracy क्या आप कितना close जा सकते हो true value के by measuring the किसी चीर को मैं कितने experiment है वी फिलिक्स में बहुत साथ experiments है करके भी हो थोड़ी हो तो कितने experiment हो ठीक है 13.7 ना होता तो accurate कौन सा होता 13.9 होता ठीक है 13.9 भी accurate ना हो value reading नहीं आती किसी बच्चे की सबसे जाल accuracy किसकी होती कौन सी value accurate value है 13.6 क्योंगी अब सबसे जाल close कौन से 13.8 close है so this is called your accuracy क्योंगी अब कितना close जा सकते हो true value के that is your accuracy उसके बाद हम बात करते हैं precision के precision को क्या बोलते है how close how close the measured values how close the measured values to each other to each other समझ में आया कि कितनी जाला close है आपकी measured values एक दूसरे से ठीक है अब यहां पर भी परसीजन एक new term है इसको समझीए example के साथ ठीक है तो यही फिट से हमारी example है तो मान लेजिए 13.8 हमारा क्या है इसका true value है वो तो है ठीक है चलिए measurement कर शुरू करते है समस्टूर समवन सेज इस इस लेंद इस 12 cm समवन सेज इस लेंद इस इस 2.3 cm véj Every x 12.3 cm समवन सेत्स 12.4 cm समवन से इस 12.4 cm समवन सेFF 10 81 cm समवन से है 15 cm 18 cm, 10 cm, 11 cm, ठीक है, तो 11.5 cm, 12.9 cm, यह सब बही अलग-अलग measure values हैं, हमारे इस length of the mark करती हैं, तो इन सब में से precise को होन है, precise values किसको पूरते हैं, precise का मतलब समझिए आप statement से, how close the measure values to each other, भई हमें इसके लिए true value को ध्यान में रखना ज़रोरिया नहीं है, हमें देखना है measure values को, कि इन सब measure values में से सबसे ज़्यादा आपस में close कौन सी है, देखिए, अब 12 वारे links को ध्यान दीजिए, 12, 12.1, 12.2, 12.3, 12.4, इन सब को हम क्या बहुत सकते हैं, these are career precise values, this is career precise, ठीक है, this is career, yes, this is career precise values, इनको precise method values बोलेंगे, क्योंकि सब values एक दूसरे के बहुत close हैं, ठीक है, यह 11.5, 12.9 भी दूसरे के, ठीक है, यह इतनी close है एक दूसरे के, ठीक है, जितनी ज़्यादा close होंगी इन दूसरे के, बहुत कोई भी हो, इसके लिए precision के लिए matter नहीं करता है, precision के लिए कौन matter करता है, कि कितनी measure values में से, कितनी values, readings, कितनी readings आपकी दूसरे के बहुत ज़्यादा close होंगी है, ठीक है, ठीक है, तो वो matter करता है, these are career precise values, ठीक है, और यह कोई precise values नहीं है, अगर इसी question में से, आप से पूछा जाए, what is the accuracy, accuracy क्या है, इन रिंग में से accuracy क्या है, उसके लिए हमें देखना पड़ेगा, what is the true value, true value कितनी है, 13.8, और इसके सबसे जादा close value कौन सी है, very good, बताईए कौन सी सबसे जादा close है, 13.4, I think so, so, this 13.4 is your accurate value, we can say this is your accurate value, from these set of readings, from these set of observations, from these set of measured values, from these set of calculated values, इन सम्में से यह आपकी accurate है, और यह वो आपकी सारी precise values है, क्योंकि वो जादा है, अठीक है, ओके, so, these are kind of precise values, so, precision, आपको सम्में आगया होगा भी, तो भी यतनी जादा reading के दूसरे की close है, that are your precise readings values, and accuracy के है, जो जादा true value के close है, that are your accurate value, ठीक है, तो वही यह छोटे सा, चोटा सा topic था, accuracy और प्रसीजन और इनके बीच का चोटा सा difference, ठीक है, तो उमीद है, समझ में आ गया होगा अच्छे से, तो चलिए, इसके बाद हम शुरू करेंगे, next topic, errors की तरफ, अब आपको यहां पर यह भी पता चल गया, what is q value, what are measure values, अब next class में बात करें यहोंगे, भी, errors के मुझे लग से नहीं class बना दी है, बहुत इंपोर्टन टॉप डिक है कि उसका बुषिन, medical portion भी करता है हमें, तो इंपोर्टन है वही उसके उपर, लग से class बनाएंगे, errors के उपर, till then, accuracy, precision, significant figures, और rounding of the digits की तरफ, ध्यान दीजिए, उसके बाद हम चलेंगे, next class में, errors की तरफ, ठीक है, till then, good luck, be happy and enjoy your videos, thank you.